हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी चैनल हेल्पिंग आई टीवी में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही खास है, खास करके उन महिलाओं के लिए जो नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं की सबसे बड़ी कोशिश होनी चाहिए कि उनकी नॉर्मल डिलीवरी ही हो, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी सारी ज़िंदगी आरामदायक होती है। नॉर्मल डिलीवरी होने में उतने टाइम तो बहुत ही दर्द महसूस होता है, लेकिन बाद में आपको बहुत ही आराम मिलने वाले होते हैं। लेकिन इसका अंदाज़ा उस समय आपको नहीं रहता है। लेकिन जो महिलाएँ सिजेरियन करवा चुकी हैं, उनसे पूछिए कि कितनी ज़्यादा परेशानी बाद में हो सकती है। थोड़ी सी दर्द से बचने के कारण महिलाएँ अपना सिजेरियन करवा लेती हैं, जो कि गलत है। सिजेरियन डिलीवरी से कुछ पल के दर्द से तो बचा जा सकता है, लेकिन इससे बाद में कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होने लगते हैं, जैसे मोटापा, कमर दर्द, सिर दर्द, रीढ़ की हड्डी में दर्द आदि। कई महिलाओं का शरीर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कई प्रकार की समस्याएँ उन्हें उत्पन्न होने लगती हैं। कुछ महिलाओं को कमर दर्द की शिकायत हो जाती है तो कुछ को रीढ़ की हड्डी के जो नीचे इंजेक्शन लगा होता है, उसमें दर्द होने लगता है। आजकल बहुत से केसेस में कमर दर्द की समस्या देखी गई है, जिन महिलाओं को सिजेरियन हुआ है, जिसका कोई इलाज भी नहीं होता है। केवल डॉक्टर सारी ज़िंदगी आराम करना ही एक उसका इलाज बताते हैं, जो कि पूरी तरह से पॉसिबल नहीं है। क्योंकि सिजेरियन डिलीवरी में पीछे रीढ़ की हड्डी के निचले भाग में इंजेक्शन लगाया जाता है, जिससे कहीं ना कहीं हड्डी कमज़ोर हो जाती है और जीवन पर्यंत तकलीफ़ देती है। इसलिए कोशिश हमेशा यही करनी चाहिए कि नॉर्मल डिलीवरी ही हो। अगर आप शुरू से ही नॉर्मल डिलीवरी का मन बना लेंगी और हिम्मत रखेंगी तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई भी नहीं रोक सकता। ये आपके मन के ऊपर है। अगर आप शुरू से ही ऐसे काम करने लगे जो नॉर्मल डिलीवरी के लिए ज़रूरी होते हैं तो बहुत ही अच्छा है। अगर अब आपने मन बना लिया हो तो मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, फिर इन बातों को फॉलो भी करिएगा। आप देख लेना आपकी पक्का ही नॉर्मल डिलीवरी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं इन बातों को कि ये कौन-कौन सी हैं दस बातें। सबसे पहली बात तो ये है कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए बेड रेस्ट को बाय बाय करें। मैंने अधिकतर देखा है कि कई महिलाएँ जैसे ही प्रेग्नेंट होती हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि वो काम ना करें, बिल्कुल लेटी रहें, बेड रेस्ट करती रहें, जबकि ये गलत है। क्या आप बीमार हैं? नहीं, आप बीमार नहीं हैं, आप प्रेग्नेंट हैं, इसलिए घर के हल्के फुल्के कामों को ज़रूर करें। और आजकल तो कई डॉक्टर भी नॉर्मल डिलीवरी सोचते हैं इनकी ना हो, इस वजह से बिल्कुल रेस्ट करने के लिए कह देते हैं, काम ना करो। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको तो आप बेझिझक घर के सारे हल्के फुल्के नॉर्मल जो काम होते हैं रोज़मर्रा की, उन्हें ज़रूर करें।
हल्के फुल्के काम करते रहने से शरीर की जो मांसपेशियाँ होती हैं, वो लचीली होती हैं और नॉर्मल डिलीवरी के लिए स्ट्रॉन्ग बनती हैं। वरना रेस्ट करते रहने से शरीर की जो मांसपेशियाँ हैं बिल्कुल जाम हो जाती हैं, नसें जाम हो जाती हैं और समय इतनी तकलीफ़ देती हैं, दर्द को बढ़ा भी देती हैं और नॉर्मल डिलीवरी भी मुश्किल से हो पाती है। घर पर सुबह शाम टहलने की आदत डालें। जी हाँ फ्रेंड्स, टहलना तो वैसे भी सबके लिए बहुत ही लाभदायक होता है, लेकिन pregnancy में टहलना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसलिए सुबह शाम टहलने की आदत ज़रूर डालें। सुबह ताज़ी हवा में टहलें और शाम को जब खाना खा लें तो आधा घंटे कम से कम ज़रूर टहला करें। इससे आपका खाना भी पच जाएगा और आपका टहलना भी हो जाएगा। खाना खाने के बाद टहलने से गैस अपच जैसी समस्याएँ भी नहीं होती हैं। आयरन युक्त चीज़ों जैसे गाजर, पालक, चुकंदर, अनार आदि का सेवन ज़रूर करें ताकि pregnancy के दौरान ब्लड की कमी ना रहे, क्योंकि जिन महिलाओं में ब्लड की कमी होती है उन्हें नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती है। आज कई ग्रामीण एरिया ऐसे हैं जहाँ पर महिलाएँ अपने खाने पीने पर ध्यान नहीं देती हैं और उन्हें ब्लड की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, जिस वजह से उन्हें या तो ब्लड चढ़ाना पड़ता है या फिर उनको सिजेरियन करवाना पड़ता है। इसलिए ब्लड का अच्छा होना भी नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसलिए इस बात पर भी विशेष ध्यान रखें। प्रोटीन युक्त भोजन जैसे दूध, दही, अंडा, सोयाबीन आदि का सेवन ज़रूर करें। सबसे पहले तो इतना आपको जानना होगा कि प्रोटीन सबसे ज़्यादा किन भोजनों में पाई जाती है। तो दूध से बने भोजन, अंडा और दाल, इन सब में सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। प्रोटीन से ही गर्भ में बच्चे का वजन और मानसिक विकास अच्छे से होता है। तो एक बात याद रखिए, जब आप प्रोटीन युक्त भोजन करेंगी तो आपके बच्चे का वजन अच्छा बढ़ेगा और कोई समस्या भी नहीं आएगी, जो कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर बच्चे का वजन सही नहीं बढ़ता है तो बच्चे को कोई भी परेशानी भी आ सकती है, जो सिजेरियन डिलीवरी का कारण बन जाती है। इसलिए यहाँ पर भी आप विशेष ध्यान रखें कि प्रोटीन युक्त भोजन का सेवन ज़रूर करें ताकि आपकी नॉर्मल डिलीवरी में आसानी हो सके। सुबह हल्की फुल्की एक्सरसाइज ज़रूर करें। जी हाँ फ्रेंड्स, pregnancy में एक्सरसाइज करना बहुत फ़ायदेमंद होता है, लेकिन आपको एक्सरसाइज भी ऐसी करनी है कि आपको पेट पर दबाव ना बने। केवल हल्की फुल्की एक्सरसाइज करनी है, जैसे आपको हाथ पैरों को चलाना है या सांस लेकर सांस को छोड़ना है, जिसे हम अनुलोम विलोम कहते हैं, या इस तरह की आपको एक्सरसाइज करनी है। आपके पेट पर दबाव नहीं बनना चाहिए। एक्सरसाइज करने से आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है बहुत अच्छा रहता है और मांसपेशियाँ बढ़िया लचीली हो जाती हैं, जो नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ही ज़्यादा आसानी दिखाती हैं।
अपने वज़न पर ध्यान रखें। नॉर्मल डिलीवरी के लिए सबसे बड़ी बात होती है अच्छे वज़न का बढ़ना। बच्चे के वज़न के साथ साथ आपका वज़न भी बहुत अच्छा बढ़ा होना चाहिए। पूरी pregnancy में लगभग 8 से 12 किलोग्राम तक आपका वज़न बढ़ना चाहिए। इसलिए अपने वज़न पर भी ध्यान रखें। समय समय पर डॉक्टर के यहाँ जाकर वज़न का चेकअप करवाएँ। यदि आपको वज़न लगता है कि आपका कम बढ़ा है तो आप डॉक्टर से बात करें। अच्छी हेल्दी सब्जियाँ खाएँ, दाल, अंडा, दूध ये सब खाएँ, इससे वज़न भी बढ़ेगा और आप अपनी निगरानी भी रख सकते हैं। गर्भावस्था में अच्छी नींद होना भी नॉर्मल डिलीवरी को प्रेरित करता है। जी हाँ फ्रेंड्स, कई महिलाओं को टेंशन आदि की वजह से नींद नहीं आती है, ये बिल्कुल गलत है। pregnancy में बहुत अच्छी नींद होना ज़रूरी होता है। नींद ना आने की वजह से बीपी, डिप्रेशन आदि समस्याएँ हो जाती हैं, जो नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी मुश्किलें पैदा कर देती हैं। इसलिए वो काम करें जिससे आपको अच्छी नींद आए। समय पर सोना और समय पर जागना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। pregnancy में तनाव रहित रहें। जी हाँ फ्रेंड्स, pregnancy में आप टेंशन बिल्कुल भी ना लें। एक कहावत आपको शायद आती हो, चिंता एक ऐसी चीज़ होती है जो चिता के समान होती है। चिंता अच्छे खासे इंसान को खोखला कर देती है। फिर pregnancy में तो आपके पेट में बच्चा पल रहा है, उस पर कितना गहरा इफेक्ट पड़ता होगा। आपको शायद इसका अंदाज़ा भी ना हो कि pregnancy में टेंशन लेना आपके बच्चे के लिए कितना खतरनाक हो सकता है। इससे बच्चे पर निगेटिव प्रभाव पड़ता है और बाद में बच्चा भी उसी टाइप का निगेटिव थॉट वाला हो जाता है। बच्चे में टेंशन, चिड़चिड़ापन, रोना आदि ये समस्याएँ भी हावी होने लगती हैं। इसलिए आप खुश रहेंगी तो आपका बच्चा बहुत हेल्दी होगा और खुशनुमा पैदा होगा। इसलिए डॉक्टर भी हमेशा pregnancy के दौरान सबसे बड़ी बात कहते हैं कि आप खुश रहिए। खुश रहेंगी तो आपके शरीर में आपका खाना भी लगेगा, आपके बच्चे को पोषण भी लगेगा। आखिरी के महीनों में हल्के गुनगुने दूध या दाल में घी का सेवन करना शुरू कर दें। घी नॉर्मल डिलीवरी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। घी खाने से क्या होता है कि जो गर्भाशय होता है उसमें चिकनाहट आती है और बच्चा आराम से नीचे खिसक कर बाहर आ जाता है। इसलिए घी का सेवन ज़रूर करती रहें ताकि आपकी गर्भाशय में चिकनाहट बनी रहे। pregnancy में घर के काम जैसे झाड़ू, पोछा, बर्तन आदि उखड़ू यानी दोनों पैरों के बल बैठकर करें। जी हाँ फ्रेंड्स, दोनों पैरों के बल बैठकर काम करने से नॉर्मल डिलीवरी के दौरान बच्चेदानी का मुँह बहुत जल्दी खुल जाता है और बच्चा बड़े आसानी से जन्म ले लेता है।
तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ खास खास दस टिप्स जो आपको फॉलो करने पर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। लेकिन उसके बाद भी आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको नौ महीने रेगुलर डॉक्टर के कांटेक्ट में रहना है और डॉक्टर भी आप ऐसा चुने जो नॉर्मल डिलीवरी को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हों, क्योंकि आजकल के डॉक्टर ने देखा जाए तो धंधा बना लिया है सिजेरियन डिलीवरी करवाने का। इसलिए ऐसा डॉक्टर चुने जो आपकी नॉर्मल डिलीवरी करा सके और उनसे रेगुलर आप अल्ट्रासाउंड करवाएं, दवा लें और हर चीज़ का अपना पूरा ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये फ्रेंड्स थोड़ी डिटेल में वीडियो हो गया, लेकिन मैंने हर चीज़ डिटेल में बताने की कोशिश की है। मैं माफ़ी चाहती हूँ, लेकिन फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसी वीडियोस देखना चाहती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। Thank you.